नमस्कार दोस्तों, मैं हूं jagannath mishra और हमारे चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हमारे साथ में युवाओं के मसीहा, युवाओं के प्रेरणा स्रोत, युवाओं के मार्गदर्शक, जो हमेशा युवाओं के साथ में खड़े रहते हैं, उनको एक ऐसा रास्ता हम हमेशा बताने की, दिखाने की कोशिश करते हैं कि आपके भविष्य में हमेशा उज्जवल, हमेशा प्रकाश ही बना रहे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे नेशनल एसोसिएशन ऑफ यूथ के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीमान भावेष पाण्डेय जी से, जो कि आप लखनऊ हाई कोर्ट में अधिवक्ता भी हैं, नेशनल एसोसिएशन यूथ के आप राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं।
जी।
युवाओं को लेकर हमेशा आपकी आवाज़ मुखर रहती है, युवाओं को लेकर हमेशा आप कुछ ना कुछ नए टिप्स बताते रहते हैं सर, कि युवाओं को इस तरीके से करना चाहिए, कैसे उनको राजनीति में उनकी क्या भूमिका होनी चाहिए, अपने करियर को लेकर उनको किस तरीके से सजग रहना चाहिए, नेताओं के पीछे उनको कितना भागना चाहिए, <laughs> तमाम सारे विषय पे आज हम आपसे चर्चा करेंगे।
हम्म हम्म।
सर, हमारे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है।
सबको प्रणाम, सभी को प्रणाम।
सर, मैं ये जानना चाहूँगा कि आप नेशनल एसोसिएशन यूथ के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, यूथ को ये जो आपने बनाया है सर, इसको लेके क्या उद्देश्य था आपका?
देखिए, नेशनल एसोसिएशन ऑफ यूथ एक पेशेवर और पढ़ने लिखने वाले बच्चों का और युवाओं का जो अपने पेशे में, अपने करियर में अच्छा कार्य कर रहे हैं, ऐसे युवाओं को सामाजिक रूप से भागीदारी करने का एक मंच प्रदान करना नेशनल एसोसिएशन ऑफ यूथ का अध्यक्ष वो उद्देश्य है।
जी जी। जी।
नेशनल एसोसिएशन ऑफ यूथ के माध्यम से हमने ऐसे युवाओं को जोड़ने का प्रयास किया जो सामाजिक रूप से भागीदारी तो करना चाहते हैं, समाज में अपना योगदान तो देना चाहते हैं, लेकिन उनको ऐसे अवसर, ऐसे मंच नहीं मिल पाते हैं, और या फिर ऐसे मिलते हैं जहाँ पे उनको फुल टाइमर या पूरी तरीके से मिलजुल के और उस तरीके से काम करना पड़ता है।
जी जी। जी।
तो नेशनल एसोसिएशन ऑफ यूथ ये अवसर देता है कि वो महीने के दो घंटे भी देना चाहें तो वो दे करके और अपनी सामाजिक भागीदारी सुनिश्चित करा सकते हैं।
इसमें तमाम सारे कार्यक्रम भी होते रहते हैं, जैसे कई बार मिनी मैराथन हुआ, कंपटीशन होते रहते हैं, क्वेश्चनिंग।
लगातार कार्य लगातार कार्यक्रम होने रहते हैं, अलग अलग क्षेत्र के, खेल के, पढ़ाई लिखाई के, कला के, संस्कृति के, पर्यावरण के, स्वास्थ्य के को लेकर के और कानूनी जागरूकता को लेकर के, रोज़गार को लेकर के हम लगातार ऐसे कार्यक्रम करते रहते हैं जो युवाओं पे केंद्रित हों, जो जिन जिनका सीधा युवाओं से सरोकार हो, हम ऐसे ही कार्यक्रमों पर अपना जोर देते हैं।
जी। जी। जी।
जी।
सर, आप युवा हैं, इतने ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, इतनी ऊर्जा कहाँ से मिलती है सर? आप हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं, यहाँ बस्ती में कार्यक्रम करवाते रहते हैं अपने इस के माध्यम से जो आपने बनाया हुआ है नेशनल एसोसिएशन, तो इतनी एक्टिविटी, इतनी ऊर्जा कहाँ से गेन करते हैं सर?
आप आपने अभी पहले ही कहा कि हम युवा हैं, तो युवा का काम ही है एक्टिव रहना।
जी।
जब युवा नहीं एक्टिव रहेगा, देश के ये देश इस समय पूरे विश्व के सबसे युवा देशों में हमारा भारत देश भी है, जिसकी औसत उम्र 30 से 35 वर्ष है।
जी। जी। जी।
तो भारत एक युवा देश है और हम लोग सौभाग्यशाली हैं कि एक युवा देश के हम युवा
जी, जी।
नागरिक हैं।
जी।
और देखिए हम युवा हैं इसीलिए इस धूप में भी हम लोग interview कर रहे हैं, नहीं तो हम लोग किसी कमरे में बैठ के, सोफे में बैठ के क्या कहते हैं।
जी, जी। सर जो एसी वाले होते हैं वो तो कहेंगे बड़ी गर्मी लग रही है, एसी चलना चाहिए।
नहीं तो, तो युवा का ही कार्य ही है कि वो किसी भी तरह कहीं भी, और इससे अच्छा माहौल कहाँ मिलेगा।
जी।
और धूप से विटामिन डी मिलता है हमें, कितना अच्छे से हम लोग धूप में खड़े हैं, बात कर रहे हैं।
जी।
धूप अगर हमने हमें लगने लगी तो फिर आ, आ, एक युवा होने का और उसका सारा चार्म ही ख़त्म हो जाएगा।
जी। जी।
तो युवा है इसीलिए शक्ति है, भगवान ने हमें अभी युवा रखा है। कल हम जब युवा नहीं रह जाएंगे तो हम ये तो ना कह सकें कि हम ये काम कर लिए होते, वो काम कर लिए होते। तो इसलिए हम जिस अवस्था में हैं उतने एक्टिव रहना चाहते हैं। और शायद मुझे लगता है अभी हम बहुत कम एक्टिव हैं, अभी हमें और एक्टिव होने की आवश्यकता है और ज़्यादा प्रो एक्टिव होकर हम लोग काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि उम्र बहुत कम है, जीवन बहुत छोटा होता है।
जी। जी, जी।
और इस छोटी सी उम्र में हमें स्वामी विवेकानंद जी से प्रेरणा लेनी चाहिए कि 39 की उम्र में उन्होंने देश को और पूरे विश्व को इतना कुछ दे दिया जो शायद लोग 70 साल 80 साल पूरी उम्र तक नहीं दे पाते हैं।
जी, जी। जी।
तो इसलिए हमारे प्रेरणा स्रोत स्वामी विवेकानंद जी हैं और उनसे हम अगर उनके किए हुए का एक प्रतिशत भी हम लोग कर सकें तो हम लोग का सौभाग्य होगा।
सर आप स्वयं इतने चार्ज रहते हैं, बहुत ज़्यादा चार्ज रहते हैं आप। आज के परिवेश में युवाओं को आप कितना कहाँ तक देख पा रहे हैं सर?
युवा भी चार्ज्ड है, युवा के अंदर भी शक्ति है और पूरे देश के सभी युवाओं के अंदर शक्ति है।
जी।
बस उसकी आवश्यकता है कि उस शक्ति का सकारात्मक उपयोग हो।
जी। जी।
वो शक्ति टिकटॉक बनाने में ना जाए, वो शक्ति रील्स बनाने में ना जाए, वो शक्ति कुछ पढ़ने में जाए, वो शक्ति कुछ ज्ञान लेने में जाए।
जी। जी।
यूट्यूब भी देख रहे हैं तो अच्छी चीज़ें देखिए जिससे आपका ज्ञान बढ़े। अब अब ओपन सोर्स पे है ज्ञान। पहले आपको ज्ञान के लिए किसी की दीक्षा लेनी पड़ती थी, ज्ञान के लिए कहीं जाना पड़ता था।
जी।
आज आप कमरे में रजाई के अंदर बैठ के ज्ञान ले सकते हैं।
जी, जी।
लेकिन जो संसाधन हमारे पास उपलब्ध हैं, जो रिसोर्सेज हमारे पास हैं, हमारे पास मोबाइल है, सस्ता इंटरनेट है, इन सब का उपयोग अगर हम लोग अच्छे ज्ञान को लेने के लिए करें तो उसका उपयोग हम लोग कर सकते हैं।
जी। सर पबजी एकदम छा गया दुनिया में।
ठीक है, मनोरंजन के लिए नौजवान पबजी खेलते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, मैं किसी भी चीज़ को गलत नहीं मानता हूँ।
जी।
हर चीज़ की एक सीमा होती है। अगर हमें मनोरंजन मनोरंजन के लिए पंद्रह मिनट, बीस मिनट, आधे घंटे, मैं नहीं खेलता हूँ, मुझे आता ही नहीं खेलना हूँ।
सर आप भी खेलते हैं कभी? क्या खेलते हैं सर आप?
मैं मैं लूडो खेलता हूँ, कैरम खेलता हूँ, बैडमिंटन खेलता हूँ, बच्चों के साथ क्रिकेट खेलता हूँ, फुटबॉल खेलता हूँ, यही सब खेलता हूँ।
लूडो खेलते हैं सर। जी।
हाँ,
सर कभी आप हार जाते हैं इन खेलों में कैसा लगता है फिर?
हमेशा हार जाता हूँ।
<laughs> सर आप जब क्रिकेट खेलते होंगे तो आपको रन लेने में दिक्कत होती होगी, रन आउट ज़्यादा होते होंगे मुझे लगता है।
<laughs> हाँ हाँ, मैं हमेशा मैं मैं दौड़ नहीं पाता, रन में दौड़ लेता ही नहीं हूँ, चौका छक्का मारा तो लग गया, नहीं तो आउट हो गया।
जी, केवल आप बाउंड्री से रन लेते हैं सर।
<laughs> हाँ, बस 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 जी।
सर आगे राजनीति में बहुत सारे युवा एक्टिव रहते हैं, पढ़ाई छोड़कर वो रैलियों में जाना ज़्यादा पसंद करते हैं आज के टाइम में। अभी आपने सोशल मीडिया का नाम लिया, फेसबुक पे ज़्यादा उनका मन लगता है, व्हाट्सएप पे ज़्यादा मन लगता है।
कैसे इस परिस्थिति को सुधारेंगे सर?
मैंने वही बात कही कि जो हमारे पास रिसोर्सेज अवेलेबल हैं उनका सदुपयोग करेंगे तो हमारे जीवन के लिए अच्छा रहेगा।
जी।
पहले भी पहले पहले भी और आज भी हमेशा से ही हमारे पास जो संसाधन उपलब्ध हैं उनका अगर हम लोग जिस तरीके से उपयोग करेंगे उसी तरीके के परिणाम वो हमें देंगे।
जी। जी जी।
हमारे पास इंटरनेट पे इतनी सामग्रियां उपलब्ध हैं कि हम अगर अपने काम की सामग्री लें जो हमारे भविष्य को संवार सके तो हम सौभाग्यशाली रहेंगे।
जी।
अगर हम अपना समय ऐसी सामग्रियों पे व्यर्थ कर देंगे जिनसे हमें कुछ भी नहीं मिलने वाला है तो अपना समय व्यर्थ कर रहे हैं।
जी जी। जी।
तो बस जो हमें अवसर मिल रहा है, आज हम बहुत अच्छा अवसर है कि आज इंटरनेट है हमारे पास।
जी।
कल इंटरनेट नहीं था, लोगों को एक एक ज्ञान के लिए भटकना पड़ता था, लाइब्रेरीज में जाना पड़ता था, किताबों को छांटना पड़ता था।
जी।
आज गूगल पे एक चीज़ डालिए, आपको उस चीज़ के बारे में जानकारी मिल जा रही है। तो युवाओं को इस अवसर का सकारात्मक रूप से लाभ लेना चाहिए, मैं यही कहूँगा।
जी। सर, ऐसे भी मुझे जानकारी मिल पा रही है कि आप चुनाव भी लड़ना चाह रहे हैं, कप्तानगंज विधानसभा से आप टिकट मांग रहे हैं, इस प्रकार की मुझे जानकारी मिल रही है। सर, चुनाव आप लड़ेंगे?
लोकतंत्र में लोकतंत्र के हर नागरिक को चुनाव लड़ने का अधिकार है और मुझे मैं भी सौभाग्यशाली हूँ कि मुझे विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र का नागरिक होने का अवसर प्राप्त है।
जी। जी जी।
भारत का निवासी होना, भारत का नागरिक होने से बड़ा सौभाग्य, भारत माता का सपूत होना, इससे बड़ा सौभाग्य मुझे नहीं लगता इस धरती पे पैदा होने का कुछ हो सकता है।
जी।
और जहाँ तक आपकी टिकट मांगने की बात है, ऐसी बात है, ये सब तो मैं भारतीय जनता पार्टी से भी जुड़ा हुआ हूँ। संगठन को अगर लगेगा कि इस लड़के के अंदर, इस नौजवान के अंदर ऊर्जा है, वो कुछ कर सकता है, तो मुझे अवसर देंगे तो मैं काम करूँगा।
जी जी। जी।
जी।
सर, आपको लगता है कि जो सिटिंग एमएलए हैं उनका टिकट कट कर आपको मिल सकता है? क्योंकि आप इतना अच्छा पहले अधिवक्ता हैं, युवाओं के लिए अलग से काम कर रहे हैं, राजनीति ही क्यों करना, टिकट ही क्यों मांग रहे हैं सर?
टिकट कटना, टिकट ना कटना, चुनाव जीतना दूसरे का, नहीं जीतना, ये जनता और पार्टी के ऊपर निर्भर करता है।
जी।
टिकट किसका कटेगा नहीं कटेगा, ये पार्टी, पार्लियामेंट्री बोर्ड, ये सब तय करते हैं।
जी।
हमारा काम बस इतना है कि हम भी समाज में सक्रिय रहते हैं और हम ये कहते हैं कि हो सकता है कि जो लोग हैं उनसे अच्छा हम कार्य कर सकें। मुझे लगता है नौजवान ज़्यादा अच्छा काम कर सकता है बड़े लोगों से, और बड़े लोगों के पास अनुभव है और उनका हमें उनकी हमें हमेशा ज़रूरत रहेगी।
जी। जी।
उन लोगों से हम हम लोग को मार्गदर्शन प्राप्त हो और युवाओं के हाथ में जब हम चीज़ों को देंगे तो शायद हम ज़्यादा अच्छा बदलाव, अच्छे परिवर्तन देख सकेंगे।
कप्तानगंज विधानसभा से आप सर टिकट मांग रहे हैं, चुनाव वहीं से लड़ना चाहते हैं आप, क्या समस्याएं वहाँ की जो अभी तक आपने फील किया कि इसमें ये बदलाव होना चाहिए?
कप्तानगंज में आप सड़कों को देखिए, ऐसी सड़कें हैं कि अगर कोई किसी महिला को डिलीवरी कराने ले जाएंगे तो रास्ते में डिलीवरी हो जाएगी उसकी।
जी। जी।
आप जनता को दो चीज़ें, दो तीन चीज़ें ऐसी हैं जो देनी चाहिए। सड़क है, स्वास्थ्य है, शिक्षा है।
जी।
ये थ्री एस जो हैं, ये थ्री एस के बारे में अगर हम चिंता नहीं कर रहे हैं तो सच में हम समाज की, देश की चिंता नहीं कर रहे हैं।
जी।
मोदी जी का, केशव प्रसाद मौर्य जी का, आदरणीय योगी जी का, नितिन गडकरी जी का, हमारे सांसद जी का, ऐसे पूरे हमारी टीम का, ये जो भारतीय जनता पार्टी जो हमारे आदर्श हैं, जो ने, जिन नेताओं को देखकर हम लोग आगे चलते हैं, ये लोग क्या सोचते हैं?
जी।
ये लोग यही सोचते हैं कि अंतिम व्यक्ति तक हम सारी सुविधाएं मुहैया कराएं।
जी।
अगर किन्हीं कारणवश वो सुविधा मुहैया नहीं हो पा रही है तो निचले स्तर पर विधायक की जिम्मेदारी होती है कि वो क्यों नहीं हो रहा है।
जी।
तो अगर नहीं हो रहा है तो बिल्कुल उनको जिम्मेदारी लेनी भी पड़ेगी और हम उनको जिम्मेदार मानेंगे भी।
जी। आपने बताया कि कप्तानगंज में इस प्रकार की समस्या है, वहाँ पे रोड की समस्या है, स्वास्थ्य की समस्या, तमाम प्रकार की प्रकार की समस्याएं हैं और आप बीजेपी से जुड़े हुए हैं, बीजेपी से टिकट भी मांग रहे हैं कप्तानगंज विधानसभा के लिए।
हम्म।
एमएलए आपके ही हैं, आपकी पार्टी की सरकार साढ़े चार वर्ष पूरा कर चुकी है, अब छः महीने में विधानसभा का चुनाव होने वाला है आगामी। ये किसकी वजह से ये समस्या अभी तक निराकरण नहीं हो पाया सर?
हमारी सरकार, आप ये जानिए कि साढ़े चार साल से नहीं, हमारी सरकार 2014 से है और 2014 से केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार से जो भी हम लोगों ने किसी भी मतलब कि जो सपा सरकार, बसपा सरकार, इन सब सरकारों में क्या होता था कि लोगों के लाभ, लोगों तक लाभ पहुंचाने के लिए बिचौलिए होते थे।
जी। जी जी।
हमने डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र लाया, सीधा लोगों को, लोगों तक सुविधाएं पहुंचाई।
जी जी।
केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार की योजनाओं पे कोई प्रश्न चिन्ह नहीं खड़ा हो सकता।
जी।
बिल्कुल निस्वार्थ भाव से सिर्फ समाज की सेवा करना और जो अंत्योदय हमारा संकल्प है, अंतिम व्यक्ति तक सुविधाओं को पहुंचाना, केंद्र सरकार प्रदेश सरकार की योजनाओं को अंतिम व्यक्ति को लाभान्वित करना, चाहे वो आवास योजना हो, चाहे वो राशन की बात हो, चाहे वो डीबीटी हो, चाहे वो मनरेगा हो, कुछ भी हो, हमने सीधा लाभ पहुंचाया है, उसमें बिचौलिए का काम ही खत्म कर दिया है।
जी। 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 जी।
तो केंद्र सरकार प्रदेश सरकार ने लगातार काम किया है। जो स्थानीय मुद्दे हैं, स्थानीय मुद्दों पर बिल्कुल जो स्थानीय जनप्रतिनिधि हैं वो जिम्मेदार हैं।
जी।
अगर कहीं पे जो समस्याएं हो रही हैं, आप जनता के बीच में जाएंगे तो आप देखेंगे भी लोगों को कुछ समस्याएं हैं तो उसके कारण भी वो जनता ही आपको स्वयं बता देगी।
जी जी। जी।
वो स्थानीय जनप्रतिनिधि हो, चाहे विधायक हो, ब्लॉक प्रमुख हो, चाहे वो जिला पंचायत हो, चाहे वो एक सामान्य सभासद प्रधान हो, उन लोगों की वजह से जो समस्याएं हो रही हैं वो हैं।
जी जी। जी।
लेकिन जो केंद्र शासन से, केंद्र से, प्रदेश से होना है, उसमें कहीं कोई समस्या नहीं है। सारे काम बहुत ही स्मूथली हो रहे हैं।
जी।
जी।
सर, चुनाव लड़ने की इच्छा आपने भी जताई है, समस्या भी आपने देखा है कप्तानगंज की। अगर आपको मौका मिलता है, विधायक चुने जाते हैं, तो क्या ऐसा कार्य आप करना चाहेंगे जो इतिहास बन जाए, जिससे जनता आपको हमेशा याद रखे कि भावेष पाण्डेय जी ने ऐसा काम किया था विधायक बनते हुए?
मुझे कभी भी कहीं भी कोई भी अवसर मिलता है तो मेरे लिए दो सबसे महत्वपूर्ण मुद्दे हैं, स्वास्थ्य और शिक्षा।
जी। जी।
और तीसरे नंबर पे आता है सड़क।
जी।
अगर हम ये तीन चीज़ों को लेकर के, ये थ्री एस हैं, स्वास्थ्य, शिक्षा, सड़क, अगर हम इन तीन चीज़ों को अच्छा कर दिए तो वो चाहे नौजवान हो, बच्चे हों, बड़े बूढ़े हों, महिलाएं हों, मजदूर हो, किसान हो, सबके लिए यही सबसे महत्वपूर्ण चीज़ें हैं कि उसका स्वास्थ्य की चिंता हो जाए, उसकी शिक्षा अच्छी मिल जाए और उसको चलने के लिए सड़क अच्छी मिल जाए।
जी। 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 जी।
ये तीन चीज़ें मेरे बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे हैं जिनको लेकर मैं काम करना चाहूँगा।
जी।
और अगर ईश्वर की कृपा से, पार्टी के विश्वास से, जनता के प्यार से अगर मुझे कभी भी अवसर मिलता है तो मैं इन्हीं तीन विषयों पर सबसे पहले फोकस करूंगा, सबसे पहले काम करने का प्रयास करूंगा।
जी। जी।
और जहां पर भी हमारे अपने शुभचिंतक, अपने अपने प्रिय लोग जहां पे जनप्रतिनिधि हैं, उनसे भी मैं यही विषय रखता हूं और वो लोग भी इसी पे काम करने का प्रयास करते हैं।
जी।
और भारतीय जनता पार्टी हमेशा मूलभूत चीज़ों पे सबसे पहले कार्य करती है, तो मैं भी उसी का एक सिपाही हूँ, उन्हीं कार्यों पर ध्यान दूंगा।
जी।
जी।
सर, जो भी युवा, जो भी क्षेत्रवासी आपको सुन रहे हैं, उनके लिए क्या मैसेज है सर?
आप सभी लोग खुश रहें, प्रसन्न रहें। कोरोना का कुछ जगहों पर ऐसा लग रहा है कि कुछ बुखार आ रहा है, कुछ ऐसा, इसलिए अपना अपनी सुरक्षा करें, भीड़ भाड़ से बचें। और लोकतंत्र में जब अवसर मिलता है तो अपने वोट का सही उपयोग करें। मैं ये नहीं कहता कि मैं सबसे अच्छा हो सकता हूँ, मैं ये नहीं कहता कि जो भी टिकट पाएगा वही सबसे अच्छा होगा, मैं ये नहीं कहता कि आ, आप इसी को वोट दीजिए। मैं ये कहता हूँ कि आप सोच समझकर ऐसे व्यक्ति को वोट दें जो ऐसा लगे आपको कि वो ईमानदारी के साथ आपके साथ रहेगा। लोकतंत्र के इस पर्व को खूबसूरत बनाइए, सकारात्मक दृष्टि से इस लोकतंत्र के पर्व को देखिए और अच्छे लोगों को मौका दीजिए, नौजवानों को मौका दीजिए, क्योंकि वही आपके बीच में ठीक से उपस्थित रहेंगे, आपकी सेवा करेंगे। आप सभी को सादर प्रणाम। जगन्नाथ जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
दोस्तों, अभी तक आप सभी अधिवक्ता भावेष पाण्डेय जी को सुन रहे थे, जो कि मैंने आपके व्यक्तिगत जीवन से रिलेटेड कैसे आप अपने काम करते हैं, अधिवक्ता हैं, कैसे आपने नेशनल एसोसिएशन ऑफ यूथ बनाए और उसके माध्यम से युवाओं को एक मंच दे रहे हैं, युवाओं को आगे लाने का प्रयास कर रहे हैं, समाज को एक नई दिशा देने का काम कर रहे हैं। किस प्रकार से अगर आपको चुनाव में मौका मिलता है, टिकट मिलता है, आप चुनाव लड़ते हैं, विधायक बनते हैं, किस प्रकार से क्षेत्र की सेवा करेंगे, तमाम सारे विषयों पे मैंने फोकस किया और उसका श्री पांडे जी के माध्यम से आप सभी को जवाब मिला, आप सभी ने सुना। अब मैं ये फैसला आप सभी के ऊपर छोड़ता हूँ कि आपको क्या करना है, निर्णय आप सभी को लेना है। दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शेयर करिए ताकि पांडे जी की आवाज़ सभी के पा, पास तक, सभी के कानों तक पहुंच सके।
जगन्नाथ जी के इस प्रयास को, जगन्नाथ जी बहुत से लोगों का interview कर रहे हैं और चैनल चला रहे हैं। जगन्नाथ जी भी पेशे से अधिवक्ता हैं और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और अच्छे वीडियोज़ के लिए जगन्नाथ जी के चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर कीजिए, लाइक करिए और बेल बटन ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
प्रणाम।